नमस्कार, फटाफट खबरों के साथ मैं प्रतीक्षा हाजिर हूं एक बार फिर आप सबको देश दुनिया की बड़ी खबरों से रूबरू कराने। आइए नजर डालते हैं आज की बड़ी दस खबरों पर। मध्य प्रदेश के एक दिवसीय दौरे पर गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राजगढ़ में बांध का डिजिटल लोकार्पण किया। इसी साल के आखिर में इस राज्य में चुनाव होने हैं, ऐसे में पीएम मोदी का यह दौरा बेहद अहम माना जा रहा है। जम्मू कश्मीर में अशांति और राष्ट्रपति शासन लागू होने के बीच एक हैरान करने वाली सूचना सामने आई है। खुफिया एजेंसियों को घाटी में एक ऐसे महिला ग्रुप का पता चला है जो आतंकी संगठन आईएसआईएस की विचारधारा का प्रचार प्रसार कर रही हैं। खुफिया एजेंसी ने गृह मंत्रालय को इस बारे में आगाह किया है। खुफिया रिपोर्ट में बताया गया है कि दौलत उल इस्लाम नाम से कश्मीर घाटी में महिलाओं का ये ग्रुप बेहद सक्रिय है। लखनऊ में हिंदू मुस्लिम कपल के पासपोर्ट विवाद में अब नया मोड़ आ गया है। सूत्रों के मुताबिक तन्वी सेठ के नाम और स्थायी पते को लेकर उठे विवाद के बाद एक बार फिर से पूरे मामले की नए सिरे से जांच होगी। पासपोर्ट विवाद के तूल पकड़ने के बाद भले ही आनन फानन में तन्वी सेठ का पासपोर्ट उन्हें दे दिया गया हो, लेकिन एक बार फिर पासपोर्ट का वेरिफिकेशन किया जाएगा। खबर यह भी है कि अगर पासपोर्ट वेरिफिकेशन में गड़बड़ी पाई गई तो तन्वी सेठ का पासपोर्ट जब्त भी हो सकता है। महाराष्ट्र में एक बार इस्तेमाल कर फेंक दिए जाने वाले प्लास्टिक पर 23 जून की मध्यरात्रि से पाबंदी लागू हो रही है। इसके लिए मुंबई में जोरदार तैयारियां की गई हैं। प्रतिबंधित प्लास्टिक के साथ पाए जाने वाले शख्स पर कार्रवाई के लिए 250 इंस्पेक्टर्स का विशेष दस्ता बनाया गया है। इसके अलावा वैकल्पिक सामानों की प्रदर्शनी भी लगाई गई है। बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अमित शाह दो दिवसीय जम्मू दौरे पर हैं। बीजेपी और पीडीपी के गठबंधन के अलग होने के बाद पहली बार जम्मू के दौरे पर अमित शाह लोगों से मुखातिब होंगे। जनसंघ के संस्थापक श्यामा प्रसाद मुखर्जी के पैंसठवें बलिदान दिवस के मौके पर आयोजित एक रैली को भी शाह संबोधित करेंगे। कश्मीर में वरिष्ठ पत्रकार सुजात बुखारी की हत्या का मामला अभी शांत भी नहीं हुआ था कि जम्मू कश्मीर सरकार में मंत्री रहे बीजेपी के विधायक चौधरी लाल सिंह के बयान पर विवाद तेज हो गया है। उन्होंने पत्रकारों को बातों बातों में चेतावनी दी है। राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस के नेता उमर अब्दुल्ला ने लाल सिंह के बयान पर बीजेपी को घेरा है। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने किताबों में चित्तौड़गढ़ की रानी रानी पद्मावती से जुड़े इतिहास में बदलाव किया है। बोर्ड ने कक्षा 12 की इतिहास की किताब से उस किस्से को हटा दिया है जिसमें कहा गया था कि अलाउद्दीन खिलजी ने पद्मिनी को शीशे में देखा था। भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण यानी यूआईडीएआई ने शुक्रवार को कहा कि आधार अधिनियम के तहत आधार की बायोमेट्रिक जानकारी का इस्तेमाल आपराधिक जांच में नहीं किया जा सकता। प्राधिकरण का ये बयान ऐसे समय में आया है जब एक दिन पहले राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो ने अपराध पकड़ने के लिए पुलिस को आधार की सूचनाओं की सीमित उपलब्धता की बातें की थी। कॉमेडियन कृष्णा अभिषेक और उनके मामा गोविंदा के बीच फिर से अनबन हो गई है। एक वेबसाइट को दिए इंटरव्यू में गोविंदा की पत्नी सुनीता ने अनबन का खुलासा किया और कहा कि हमने उनसे दूरी बना ली है और ये कभी नहीं बदलने वाले। मामी सुनीता के बयान का जवाब देते हुए कृष्णा ने एक इंटरव्यू में कहा कि सुनीता मामी ने फैमिली को इस हद तक प्रभावित किया कि आज उनके बच्चे भी हमसे बातचीत करना नहीं चाहते।